हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपके अपने चैनल Amarjeet Tutorials में। तो फ्रेंड, आज मैं आपको कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट टिप्स बताने वाला हूँ। अगर आपने उन टिप्स को फॉलो किया तो आप जो 10th के बाद Stream सेलेक्ट करने वाले हो उसमें आपको बहुत हेल्पफुल होगा। तो प्लीज़ इस वीडियो को आप लास्ट तक देखना, इसमें मैं बहुत इंपॉर्टेंट टिप्स बताने वाला हूँ। उसको अगर आपने फॉलो किया तो आप 10th के बाद जो Stream सेलेक्ट करने वाले हो उसमें आपको बहुत हेल्पफुल होगा। अगर आप कंफ्यूज हो कि आपको कौन सा Stream सेलेक्ट करना है तो यह वीडियो अगर आपने लास्ट तक देखा तो आपका कंफ्यूजन एकदम क्लियर हो जाएगा। तो प्लीज़ इस वीडियो को लास्ट तक देखना। तो फ्रेंड चलिए स्टार्ट। यह टोटल 8 टिप्स है। तो पहला टिप्स है नो ऑल Stream फीचर। आपको अपना जो आप Stream सेलेक्ट कर रहे हो उसका आपको फीचर मालूम रहना चाहिए कि जैसे अगर आप science ले रहे हो तो उसका आपको मालूम रहना चाहिए कि आप science में क्या फ्यूचर में आप बन सकते हो। अगर आप commerce ले रहे हो तो आपको यह मालूम होना चाहिए कि आप अगर आप commerce Choose कर रहे हो तो आप commerce लेने के बाद क्या-क्या बन सकते हो। और अगर आप arts ले रहे हो तो आपको यह मालूम होना चाहिए कि अगर आपने arts लिया तो आप फ्यूचर में क्या-क्या बन सकते हो। तो इसके लिए जब भी आप कोई भी Stream सेलेक्ट करो तो सबसे पहले उस Stream का फ्यूचर आपको मालूम होना चाहिए। Second, don't decide stream on percentage. आपको कभी भी जब आप Stream सेलेक्ट कर रहे हो तब आपको अपना परसेंटेज ध्यान नहीं देना है। जैसे कि क्या होता है, कई सारे स्टूडेंट का अगर कम परसेंटेज आ गया तो वह स्टूडेंट arts ले लेता है या फिर commerce ले लेता है। ऐसा उनको नहीं करना चाहिए। उनको पहले यह डिसाइड करना चाहिए कि मेरा इंटरेस्ट क्या है। आपको अपना इंटरेस्ट देखना चाहिए। आपको ये नहीं करना चाहिए कि अगर मेरा 90% आया तो मैं science लूँगा, अगर मेरा 40 से 50% तक आया तो मैं arts लूँगा, या फिर मेरा 60 से 70 या 80% तक आया तो मैं commerce लूँगा। ऐसा नहीं, आपको अपना परसेंट नहीं देखना है कि आपको देखना है कि मेरा इंटरेस्ट क्या है। आपको अपना इंटरेस्ट जानना है। अगर आपको इंटरेस्ट जिस चीज़ में आपको उसी Stream को आपको सेलेक्ट करना चाहिए। Third, consult from teacher elder. आपको अगर Stream सेलेक्ट करने में कोई भी दिक्कत आ रही है तो इसके लिए आपको अपने जो आपके स्कूल में जो टीचर है उनका आपको हेल्प लेना है कि आप उन टीचर से पूछ सकते हो कि आप पूछ सकते हो कि सर या मैडम मैं कौन सा Stream सेलेक्ट करूं, मेरे लिए कौन सा Stream अच्छा होगा, तो वो आपको हेल्प करेंगे आपको Stream सेलेक्ट करने में। आप चाहो तो अपने रिलेटिव से पूछ सकते हो, जो आपके रिलेटिव में जो पढ़े लिखे हैं उनसे आप पूछ सकते हो, जो उस फील्ड में वर्क कर रहे हैं उनसे आप पूछ सकते हो कि हाँ कि मैं कौन सा Stream सेलेक्ट करूँ, तो आपको वो अच्छा आपको चॉइस बताएंगे कि आपको कौन सा Stream लेना चाहिए। तो आपको अपने बड़ों का भी आपको हेल्प लेना है और अपने टीचर का भी हेल्प लेना है, लेना है Stream सेलेक्ट करने के लिए। फोर्थ, नो your interest. आपको अपना इंटरेस्ट समझना है कि आपको किस फील्ड में इंटरेस्ट है। अगर आपको engeneering में इंटरेस्ट हो तो आपको इंजीनियर का कोर्स करना चाहिए। अगर आपको डॉक्टर बनना है तो आपका अगर मतलब इंटरेस्ट है कि हाँ मुझे डॉक्टर में ज़्यादा इंटरेस्ट है तो आप डॉक्टर का बन सकते हो। अगर आपको जैसे बिजनेस में इंटरेस्ट है तो हाँ आपको commerce लेना चाहिए। अगर आपको मैनेजमेंट में इंटरेस्ट है तो आपको commerce लेना चाहिए। तो इसके लिए आपको यह मालूम होना चाहिए कि आपको कौन सा आपका इंटरेस्ट क्या है। आपको जिस टाइप का इंटरेस्ट है उस प्रकार आपको Stream सेलेक्ट करना है। Fifth, think about what will you become in future. यह मैंने आपको यही बताया पहले कि आपको ये डिसाइड करना है कि आपको फ्यूचर में बनना क्या है। आपको अगर आपने डिसाइड कर लिया कि हाँ मुझे यह फ्यूचर में बनना है तो इस प्रकार आपको हेल्प होगा कि आपको 10th के बाद कौन सा Stream सेलेक्ट करना है। तो इसके लिए आपको ध्यान रखना है कि आपको सोचना है कि आपको फ्यूचर में बनना क्या है। तो इस प्रकार आप अच्छे से एक बेटर, एक गुड Stream सेलेक्ट कर पाओगे। Six, keep in mind your financial condition. आप जब भी Stream सेलेक्ट कर रहे हो तो आपको अपना फाइनेंशियल कंडीशन जो आपका फैमिली का है उसके बारे में आपको अपने को आपको आपको समझना चाहिए कि अगर आप कोई फ्यूचर में आपको कुछ इंजीनियर की पढ़ाई करनी है या फिर डॉक्टर की पढ़ाई करनी है तो इसके लिए आपको यह अभी प्रेजेंट में मालूम होना चाहिए कि आपको अगर फ्यूचर में डॉक्टर बनना है तो इसके लिए आपको मालूम है कि डॉक्टर बनने में ज़्यादा पैसे लगते हैं, तो इसके लिए आपको यह मालूम होना चाहिए कि आपका फाइनेंशियल कंडीशन अच्छा है कि नहीं। तो इससे आप एक अच्छा Stream सेलेक्ट करने करने के लिए आपको एक हेल्प मिल सकता है। Seven, don't influence by your friend. आप जब भी कोई भी Stream सेलेक्ट कर रहे हो तो Stream सेलेक्ट करने से पहले अगर आपका कोई दोस्त है, अगर वह science ले रहा है और आपका इंटरेस्ट arts में है तो आपको arts ही लेना चाहिए, आपको science नहीं लेना चाहिए। अगर आपका कोई दोस्त arts ले रहा है और आपको science लेना था लेकिन आप उस फ्रेंड का देख के आप arts ले रहे हो तो ऐसा आप गलत कर रहे हो। तो इसके लिए आपको अपना इंटरेस्ट जानना चाहिए, आपको अपने दोस्त का नहीं देखना है चाहिए कि मेरा दोस्त कौन सा Stream सेलेक्ट कर रहा है।
Eight, know your stream subject. आपको जो भी Stream सेलेक्ट कर रहे हो उसके बारे में आपको डिटेल में मालूम होना चाहिए कि आप कौन सा Stream ले रहे हो। जैसे अगर आप science ले रहे हो तो आपको यह मालूम होना चाहिए कि science में कौन से सब्जेक्ट आते हैं। जैसे science में फिजिक्स आता है, chemistry, bio, maths and commerce में आता है बीके, सेक्रेटरियल प्रैक्टिस, ओसीएम, इस प्रकार के सब्जेक्ट आते हैं। तो आपको यह मालूम होना चाहिए कि कौन सा सब्जेक्ट किस Stream में आता है, तो इससे आपको हेल्पफुल होगा Stream सेलेक्ट करने के लिए। तो अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि मैंने इस आपको इतने डिटेल में एक्सप्लेन किया है कि आपको यह वीडियो हेल्पफुल होगा हंड्रेड परसेंट। मैंने आपको इतने अच्छे से बताया कि आपने अगर इस एट टिप्स को फॉलो किया तो आपका जो 10th के बाद आप Stream सेलेक्ट करने वाले हो उसमें आपको बहुत हेल्पफुल होगा। तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अपने दोस्तों को प्लीज़ इस चैनल को शेयर कीजिए ताकि उनको भी हेल्प हो सके। Okay friend, bye.